साथियों, पंचायत चुनाव में ड्यूटी करने वाले कर्मचारियों को कितना मिलेगा मानदेय? पीठासीन अधिकारी पीओ, मतदान अधिकारी क्रमांक एक, दो, तीन, मतगणना सहायक, मतगणना पर्यवेक्षक का कितना रहेगा मानदेय? इस प्रकार की लेटेस्ट और पूरी खबर के लिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें। ऐसे चुनाव आयोग द्वारा त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की घोषणा कर दी गई। तीन चरणों में होगा मतदान। पहला चरण 6 जनवरी, दूसरा चरण 28 जनवरी और तीसरा चरण 16 फरवरी को रहेगा। इसमें कर्मचारियों को चुनाव को संपन्न करवाने में कर्मचारियों का महत्वपूर्ण योगदान रहता है, इसलिए कर्मचारियों की ट्रेनिंग का शेड्यूल भी जल्द आने वाला है। इसलिए कर्मचारियों की ट्रेनिंग, वोटिंग करवाने में और काउंटिंग करवाने में यह रहेगा मानदेय।
दोस्तों जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
मध्य प्रदेश में तीन चरणों में पंचायत चुनाव कराने की घोषणा के बाद निर्वाचन आयोग सभी तैयारियों में जुट गया है। चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा कई नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव में ड्यूटी करने वाले मतदान कर्मियों का प्रतिदिन का भत्ता तय कर दिया गया है। आयोग की तरफ से इसकी जानकारी सभी चुनाव आयुक्त और डीएम को भेज दी गई। जानकारी के अनुसार पीठासीन अधिकारियों को तीन दिन की ट्रेनिंग दी जाएगी। वोटिंग और काउंटिंग के लिए पाँच सौ रुपये प्रतिदिन, मतदान अधिकारी क्रमांक एक और दो को प्रतिदिन तीन सौ पिचहत्तर रुपये और मतदान अधिकारी क्रमांक तीन और चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी को प्रतिदिन दो सौ पचास रुपये, सरकारी चालक को तीन सौ पिचहत्तर रुपये प्रतिदिन, सेक्टर पदाधिकारी, जोनल दंडाधिकारी को प्रतिदिन पाँच सौ रुपये या एक मुश्त दो हजार रुपये, मतगणना सहायक को तीन सौ पिचहत्तर रुपये प्रतिदिन और मतगणना पर्यवेक्षक को पाँच सौ रुपये प्रतिदिन दिए जाएंगे। अनुसेवक को दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन, माइक्रो प्रेक्षक को पाँच सौ रुपये प्रतिदिन या एक मुश्त दो हजार रुपये तय किए गए हैं। ऐसे MP में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव तीन चरणों में होगा। पहला चरण छह जनवरी, दूसरा चरण 28 जनवरी और तीसरा चरण 16 फरवरी को होगा। इस बार चुनाव में सुरक्षा की जिम्मेदारी केवल राज्य पुलिस की होगी। इधर चुनाव को लेकर भी भावी प्रत्याशी भावी प्रत्याशीगण लोगों के बीच में घूमना शुरू हो चुके हैं।
दोस्तों वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.